नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आपको मेरी चानल में फिर से एक बार में हूँ आपकी वही अंजली जब लगा था तीर तब इतना दर्दिना हुआ था जख्म का एहसास तब हुआ जब कमान देखी अपनों की हाथ में यहाँ आपने सही सुना हमाज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं सबसे पहले आज इनका बाज़े हैं यह अनुवर्सरी है उनको मेरे तरफ से धेर सारी गुडविशिस तो चलिए शुरू करते हैं हमें अपने जीवन में उस काम को करना चाहिए जो हमें बहुत पसंद हो और हम उस काम को करने की च्छा रखते हो फिर हमें जीवन भर काम करने की जरूरत नहीं पढ़ती आपके पास अपने सपनों को हकीकत में बदलने का समय केवल आज का ही है कौन जाने कल आपके पास समय हो या ना हो समय रहते अपने सपने को पूरा कर लो वरना जैसा आज है वैसा ही कल होगा आपके साथ उठो जागो और अपने सपने को पूरा करो अगर लोगों को तुम से शिकायत हो तो हमेशा याद रखना कि ये उनकी प्रॉब्लम है तुम्हारी नहीं जिन्दगी उसी को आजमाती है जो हर मोड पर चलना जानता है कुछ पा कर तो हर कोई मुस्कूराता है जिन्दगी उसी की है जो सब कुछ खोकर भी मुस्कूराना जानता है आज सबसे पहले में बता दू कि आज आपके लिए शुब रंग रहने वाला है केसरी और शुब अंक रहेगा नौम करियर में आगे बनने की आज कोशिश करें आज आपको लाब होगा पैसों के काम और परिवार के बेच संतुलन बन सकता है काम काज में अपने से बड़े लोगों की तारीफ और मदद आपको मिलेगी परिस्थितियों के हिसाब से ही आप काम करेंगे आपके अंदाज दे कुछ लोग प्रभावित भी होंगे किसी काम के बारे में आपकी भविश्यवानी सही साबित हो सकती है फाल तो काम में आफ़ सकते हैं और इसी कारण आपके काम योजना के नुसार नहीं हो पाएंगे कुछ कामों में आपका आलस बढ़ सकता है दोस्तों के साथ बाचित में समय निकल जाएगा इसी कुछ खास काम अधूरी रहेंगे चोट और धुरगटना के भी संभावना बन नहीं है आनियमितिता के कारण सहत में गड़ड़ी भी हो सकती है लव लाइफ की बात करें तो जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का मन बना सकते हैं लव लाइफ के लिए समय अच्छा रहेगा करेर की बात करें तो आज बिजनेस और नौकरी में रुकावते दूर होंगी स्टूर्ण्स की बात करें तो आपको कोई अच्छी खबर मिलेगी आगे बढ़ने के मौके भी मिलेंगी हैल्थ की बात करें तो सिर और कमर दर्द हो सकता है खबर आहट भी रहेगी आज आपके लिए विशी शुपाईए नहींगा कि आज आपको गरीबों की मदद करनी चाहिए तो दोस्तों वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक किजिए शेर किजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बलकुल भी ना भूलेगा धन्यवाद